इससे पहले वाले विडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं Chemical Kinetics की Definitions अर्थात रासायनिक बलगत्की की परिपासायन रासायनिक बलगत्की की कुछ मूल भूत सब जैसे अभिक्रिया की दर किसे कहते हैं अभिकारक की सान्दता में होने वाले परिवर्थान और उसके यारार पर अभिक्रिया की आवसत दर किन्तु Chemical Kinetics में आवसत दर का बहुत अधिक महत्म नहीं होता है यह आप जानते हैं कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की परिवर्थान यह रहा रहा है है अगर ए से बी ज़ tip ढ़ल रहा है और एकी स त्राइब में बहुत होती है । लेकिन आतना जैसे त कि लित्रत कर कि अभिकी सान्दता उस देरेता ल्के पर इसकी साहनता अधन आपर और इसकी सामसा मिस शाहता बढ़ता है प्रता परिवजिंस इने कमी होने लगती है और बी की सांथा देर देर ब्रिद्धी होने लगती है तो कुछ समय के बाद आप जानते हैं कि सावियास टाहिवी प्राण व्हें बहुत तेल यहीं जैसे जैसे अभिक्रिया की जो दर है वो धीरे-दीरे कम होने लगी यह की सांथा में कम होने लगी तो इस तरह से और सथ दर के वार हम किसी रासायलिक अभिक्रिया की लगी तरह से लिए इसके लिए नया सब्सक्रिया की ताथ चड़िक दर का कार्ण होता है एक चड़िया बहुत सुक्ष अंत्रा डेल्टा-टी को दे रहे थे डेल्टा-टी का मान अत्यांत सुक्ष होना चाहिए बहुत ही कर दो उस शाड़िया होने वाले परिवर्टत जानी तार्चिक दर के सकते हैं कि एक होने वाले सानुत में परिवर्टत को तार्चिक दर के सकते हैं अर्था जो ताचिक दर होती है उसका कि ताचिक दर के पईभासा रोड़के हैं तो लिखेंगे कि किसी निश्चित छण में कि निश्चित छण में कोई सुक्षमन समय था अभिकारक या उत्पाद की सांग्रका में होने वाले परिवर्तन की दर को अभिक्रिया की ताक्षणिक दर कहते हैं कि निश्चित छण में अभिकारक या उत्पाद की सांग्रका में होने वाले परिवर्तन की दर को अभिक्रिया का और सतदर कहते हैं अगर इसके लिए बात करें गड़की रूप में तो डेटाटी को डेटी के रूप में लिख सकते हैं और अभिकारक से उत्पाद के परिवर्तन की दर का अध्यान कर रहे हैं वह बहुत ही सुक्ष होना चाहिए अत्यान सुक्ष हो सकता है वो अभी दिया की ताथ चलत पर आए जाद आए और सकत दर कि अफ्था तब कह सकते हैं कि ताठ्षडिक दर और और सब्सक्राइब क्यों कि डेटा डी करो मान होता है वह बहुत ही शुक्स होता है गड़ती रूप में माएं कि कोई तबिश्विया तो यह विक्रिया है इसमें विक्राइब परवर्टी और इसके पाठ्षडिक दर की बात करें और नाता है इस पाठ्षडिक दर कि डिपेंड़ता है एक ही सांता में कमी और वी की सांता में ब्रिद्धी यह हो अब होता है और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब अब देटा एक है वाई डेल्टा एक है इस वर्टा था डेल्टा था डेल्टा था अपान डेल्टा थी ति अधिक नहीं देखें कि और सफ़तर रेटिक में है और सब्सक्राइब कि अधिकने में बहुत ही कम समय था डेल्टा थी और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब माइनस डेल्टा ए अथा एक के सांद्रण परिवर्टन अपान डेल्टा थी अधिक अधिक हम ताच्छन पर की बाद कर लाए इसके लिए अतिश्यू पुच्छान इत्राव हो गता है यहां डेल्टा थी वर्ट को अधिक यहां रहा हो गया यह सांद्रा की कमी की की सांद्रा नहीं कमी हो रही उंगें सांद्रा पर्रीवर्दियोगि और इत्यंगें इसका हुआ देल्टा we अधिक और कि वेल्टा कि इसको उन्सक्राइब कुंग इसको पूंद ने अ कि इतनी सांथा में कमी होरी तो टीटों कि मुझे ऑपनेेट इन नियुक्त है और आजान है कि ताक्षणिक दर आपी सुक्षण वे लेते रहे हैं और पिस अधाप यह रिसकता है और आपको बताया है कि और सब्सक्राइब की तुर्णा में ताक्षणिक दर के लिए हम रोग डेटा के अस्तान कर लीड़ आप यूपरते हैं ओगो लाएगा ताक्षणिक दर आपको डेल एक आपको डेल एक आपको डेल टी इकवर्टो डेल बी आपको डेल पी इस तरह से भी लिख सकते हैं अब हम बात करेंगे अभिक्रिया की आणवित्ता ऐदी आणवित्ता या बॉल्ट देल आप रिएक्सल आणवित्ता का अर्थ है अभिक्रिया में भाग लेने वाले और वो की संख्या अब जानते हैं कि अपने से एक सिदान था संघट्य सिदान संगर्टे सिद्दान को स्लेवर्स से निकाल देया गया है अगर उस सिद्दान की बात करें थोड़ा सा तो किसी अभी गुरिया के संपन होने के विए और उनों का आपस में टकराना अनिवार है इसको अपने सीदे सीदे गेम के माद दें समझे अगर उसकी बात करें तो आपने देखा है कि जब फुट्वॉल के किक मारते समय सारे किक प्रभावी नहीं होते है तकर तो होता है बार-बार सभी लोग किक मारते हैं लेकिन उसमें से बहुत ही कम ऐसी देंग होती है जो सीदे गोल्पोस्ट में जाती है जानी बहुत सारी अभिक्याओं के वह भी बोल नहीं होते हैं इस अभिक्सुए से कुछ ही तकर जो है उसको बोल्पोस्ट में देश बाते हैं इसी तरह से अर्णों के टक्राने की वह और जिससे अभिकार उत्वाद में वहीवर्दित हो जाए उसी की बात करते हैं और अक्षेद को कि संख्या कम होती है तक्र जिससे अभिकार आपसती करके तो जैक्यतल अपस डिक्र कारने साय वह तेक्र तो उपकार में परिवर्दीत हो जाए आंप परभावित्त पाप्र की संख्याद है मुख्यतर एक दो या तीन तीन से आधिक प्रवाविक होने की स्तंभाना है संगट किसी दान के अंतार काम होती है अनि वह विक्रिया हो रही है उसकी आणविकता एक दो या तीन हो सकती है तीन से अधिक प्रवावनिक संभाना है तो हम बात करें आणविकता की तो कह सकते हैं की एक रासायनिक अभिक्रिया के संपन होने के लिए उन क्रियाकारी इस प्रवावाव प्रमाण और अथ्वावावाव की संख्या जिनका एक साथ हो कराना आवस्यक है अभी क्रिया की आणविक्ता क्या रहती है कि कि किसी अभी क्रिया के संपर होने के लिए विक्रिया हो रहे हैं उसको पूर होने के लिए यह कारत का उपाद में बदलने के लिए चाहे हो परहाण हो और हो यह आया हो यह आपने सब्सक्राइब परहाण टक्रा सकते अभी क्रिया को संपन करने के लिए उसके क्रियाकारी स्पिसीज प्रमाण और या आयन की वह संख्या जिनका एक साथ टक्राना आवस्यक है अभी क्रिया की आणविकता कहलाती है अभी इसके आदाव अभी क्रिया की अंविकता एक गोह लिए ओ सकती है क्योंकि एक अंग किसी चीज़े टक्राने और या तीन और इससे औधी अंगों का आपस में टक्कर के फ्रसौन उत्पाद में हुए वर्तां संभाव नहीं ऐसा माना जाता है कि बहुत सारे अड़ों को एक साठ टकराने की संभावना है बहुत ही कम है कि और पूसरे से बूर भागते रहते हैं उसमें प्रभावी टक्रों की संच्छाप होता है कि इसके आधार पर अड़ों कर देडिया ज्यार कर दिए अगी कर दिए अगी कर देडिया और त्री अनों आभीकर्या जैन्यदी का विक्रावाचन है तो कह सकते हैं कि एक अनों कर देड़िया एक आपर जिसमें एक और नो करें जिसमें इस और के ठक्कर के फॉल्सों होगी यह कहीं और क्या होता है उत्पाल में परिवर्टीट होता है जैसे इस तरह देख रहे हैं कि इसमें क्या रहे है एक और विक्रिया में भाग ले रहा है या एक और की सांद्रता में परिवर्टन हो रहा है इसे करते हैं एक और विक्रिया द्वी आर्ड़ी की बात करें है कि द्वी आर्ड़ी करें जब अभिकारा के दो और किसी राशा आईने के विक्रिया में भाग लेते हैं जार दो और के टकराने के फल्स होता है अभिक्रिया पूर होती है उसे कहते हैं द्वी आर्ड़ी अभिक्रिया जैसे है आप उचारी ही इसे प्रम्स सब्सक्राइब लिए अपसके तक रहा है और लोग लोग नियां है इसे फैर्टे हैं इस तरह से बात करें ट्री आर्णिक अभिग्रिया या जिसकी आर्णिक तरह तीन हुआ त्री आर्णिक अभिग्रिया जिस अभिग्रिया के पून होने या जिस अभिग्रिया के संपन होने के लिए तीन अड़ों का टक्राना आवस्या या आप कह सकते हैं कि तीन अभिग्रिया के यह जब टक्रा कर एक उत्पार बनाएं या कई उत्पार बनाएं तेकि अभिग्रिया के पून होने के लिए क्या तेन लगों का तकलाना आवस्यकों उसे कहते हैं 3RB अभी अभी दिया एकजांपल की बात करें पूप एंडों प्रस पूप एंडों पूप इस दो एंडों नाटिक अक्साइड दो और उसे तकाते हैं तो दो और तीन अपस में विखिया करके नाइटिक आसाइड नाइट नाइट रहा है तो इसमें फूल अड़ों की संच्छा क्या हो गई तीन होगी और अभी आपको बताया जाए कि राशायनिक ब्रगत्कि में या राशायन विख्यान के अध्यन में या पाया लिया कि कि तीन से अधिक अधिक का एक साथ तकराना या तकराने की संभाने बहुत नियुकति हें अथि तक은ष्यों करते हैं वो त्री आड़विक तक ही करती है तो तीन अड़ों कि एक सार्ट करोने प्रूब अभीक्रियाओ की आड़विक्ता मली को वी क्रिया हैं कि नया सवधार है कि मौली को एक में पूरी होती है लेकि naw Прे…. तो यहां से घर दो दो प्रूरा किया उसी तरह से जमदु ओई अभी करिया तिसी आफैलिक प्रप्रण मथ कुछ गगें ईसे कहते हैं मौलक अभिक्रिया में अगर संत्रूलित समिकरण निखें औरो की संख्या किसे कि पीछे दो किसी के पीछे तीन तो या आइडी तो यह तो संख्या ही उस अभिक्रिया की आण विट्ता कहलाते है अर्था संभिकरण में दी गई और वो के संख्या और उसे पहले जो भी संख्या लिखी गई तो वह उसकी आण विखता कहलाती है जैसे यहाइसी बात करें परिवासा की तो पहले परिवासा नोट करेंगे मौलिक अभिक्रियाओं की आण विखता संथूलित समिकरण द्वारा बैट की गई अभिकारक अणों, आयनों अथवा अणों की संख्या के बराबत मानी जाती है कहने हैं मौलिक अभिक्रियाओं में अभिक्रिया की आणविक्ता, अभिक्रिया की संतूलित समीकरण में दिये गए अभिकारक प्रमाणों कामा अणों अथवा आयनों की संख्या के बराबर मानी जाती है यह जिदनी संतूलित संतूलित संत्याट याथ है अभिक्राण अभिक्राण से बपात की द्रह आख में धेड़ा हो जोड़े जिए अभिक्राण में अहीं संतूलित संत्याग एक है सिंसे क्वू एक आंद है कि भी आज तो है कि अ कि अबसके पूल दूर अबकार्त कि अबसके नहीं तो भड़े हुआ है अलग भी हो सकते हैं एक है यहां अबसके जाए दो है इस पी इस अभी के लिए कि यार्ण विक्ता दो होगे और दीदेंट इस अगर टू एन लो गोई लो प्लॉस ओटू गे इस अगर देखें वह ओए तीन उड़ों संतुल संक्रम यहां दो लिखा है यहां पूलिका निए एक होगे इसकी आड़ विकता तीन होगे लिए इसको जोगते हैं कि उनिमाज़ यहां इसकी आड़ विकता एक होगे इसकी आड़ विकता है हागर इसकी लिखें कि यह को यह ऀ от शहरु अभिक्रियाओं की ल्टव्टा मल थे हो चाफ है इस तरह से कि Casey कि हमां चाहर है मौलिक अभिक्रियाओं की आणिक्ता की गर्णा उसकी संतुरिस अभिक्राण को देख कर सकते हैं लेकिन आप जाते हैं कि जटिल अभिक्रियाओं में इसा करना संभव नहीं है जटिल अभिक्रियाओं में अभिक्रियाओं की आणविक्ता जाना करने के लिए हमें कुछ नहीं जान नहीं हो कि अब बात करेंगे जटी अभिक्रियाओं के आणविक्ता हैं जटी अभिक्रियाओं के बारे में पढ़े सकते हैं कि वे अभिक्रिया हैं जो कई कोई और उत्पार में परिए तो इस तरह की अभिक्रियाएं जो कई पदों में पूर्ण होती है जटील अभिक्रियाओं की आणविक्ता की गड़ उसमें दिये गए संतूलित समिक्रण में दिये गए अंकों के आधार पर नहीं कर सकते हैं क्योंकि जटील अभिक्रियाओं में उनकी संतूलित समिक्रण में बहुत सारी अंकों की संध्याओं जैसे देखें अभी करें लोड़ प्लस पू अई पू mलस असुब कि आधार दो और दो चयाओं संतूलित समिक्राण कर दो होग्र चार नुट है अब जानते हैं कि कि चा लाण आब अभी आपको बताया का ताहिं अधिकता हैं अधिकतां तीन होती हैं तीन से आधिक होने की समाहा है बहुत ही कम या नगण हो जाती है इस तरह से यह देखने के अधिक पूर फोड़ेसर फर्मेंट प्लस डोड़ा एक्सील ग्योड एक्सील प्लस Mlc N12 Hiz 12 मुङँ और आफ गा करते हैं तुर खझक हो मुँ दोड़ेसर क्वहा है अधिक हैं आग तो 5,7 कुक के सिवाज में में दो थार गोए में से टू है अठावा सोल तो देखें को दो और चार्ण शैक सिए अधर्च होगे सब्सक्राइब पांच पांच अब अच्छार्ण आठ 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 अब यहां देखने हैं कि शोल और दू अठावा कि अधिकी अधिक करने नहीं है नहीं कि यह सबी चाहिक विधि नहीं सकते हैं तो इस तरह कि अधिक्रियाओं के अध्यन में ये देखा गया की कि यह विक्रिया कई पदों में होती हैं इसमें से कुछ पत क्या होते हैं भूत ही फास्ट होते हैं बहुत ही जल्दी हो जाते हैं और कुछ पत भूत ही कि अब होते हैं तो दो पर हो गये तीबर घती से और मंद्रती से हम इस तरह की अभिक्रिया की आणविक्ता का अधा उनकी मंदपद से करते हैं जो सबसे मंदपद होगा वने कि किसी जटील अभीक्रिया के सबसे मन्तपद में किसी जटी लविक्रिया के सबसे मंद पर सोपान या बेग्ड धारक पर करने वाले सोपान में भाग लेने वाले अणों की या अभिकारत पदावत के परमाणों की अणों की या आयनों की संख्या जटी लविक्रिया की आणविक्ता कहलाती है किसी जटिव अभीक्रिया में सबसे मंद सोभा अर्था सबसे कम गति से होने वाली पद में भाग लेने वाले अभिकारत प्रमाड़ो कामा अड़ो या आयनों की संख्या जटिव अभीक्रिया की आणविक्ता कहलाती है आगे दो कि वहात करें तो हुँ देखते हैं कि नाइटिक आगसद की अभीक्रिया नाइटिक है एक कि एक मन्त पद की अविक्रिया एक लिए जट्ल के लिए और दो एक लोगा अनुट एक लोग व्लास एस्ट्ट्ट्ट्र और इस तरह से बहें जाएंगे जट्ल के लिए कि अब अगलेता जासे हैं जैसरा है अब कि गि अधारता नेयुक्रेया कि अधी अधी है कि निर्दभालाइक पहले बच लोगा यानि फास्टो प्ले ओर फ्रु नवे का आई पर इसके पदोर को देखें तो अभी पिया के सुपाहन तो आप तो आप वात रहे हैं तो नाइट की शाय है यह यह पूँआ है कि यह इस पूँआ है कि यह चाहिए नाइटिक और साइड वन पर में हाडवन से क्रिया करके नाइटिक और गयास और एस पूँआ है अगया से मन होती है अब गुज्रेट पर में क्या होता है एस टू ओडू खिर से हाडवाज चाहिए कर लेता है तेजी से और प्रिया कर लेता है अगया अगया दो पर दो हो गई यह फास्ट होता है अब पहले से जानते हैं पता चुकिया की अभिग्रिया का बंदपध ही बेग निदारक पत होता है अगया यह वाला पत्त क्या हो गया कि यह स्लोग हो रहा है तो इस च्ट के देख रहे हैं कि दो और एक तीन अड़ों भाग ले रहे हैं अतल इस अभिक्रिया की आणविक्ता तीन हो गया किसी बीं जड़िल अभिक्रिया में जो सबसे मंत्त गती होती है उस पद को अभिक्रिया की आणविक्ता कहते हैं उस आदारें तीन अभिक्रिया की आणविक्ता तीन हो गया झाल झाल झाल